मैट्रिक पडिक्षा 2020 प्रता आठ बजे के कड़ीब में प्रस्न पत्र वाडल हुआ सूसल मीडिया पर और अभी अभी बड़ी खबर यह आ रहे ही कि पडिक्षा को रद किया गया है आपको हम बता दें कि मैट्रिक पडिक्षा में समाजिक विग्यान के प्रतम पाली की पडिक्षा को रद किया गया है आपको बता दें कि प्रता आठ बजे से ही प्रस्न पत्र सूसल मीडिया पर वाडल था इसके बाद हमने इसकी परताल की जब चातर परिच्छा देकर वापस लोटे तो उनसे हमने पूछा तो प्रस्ण पत्र वारल प्रस्ण पत्र से मिलते जुलते नजरा ऐसे में हम आपको बता दे कि 76 पन्नों का वाट्स अप मैसेज सुबा आट बहे से ही सोसल मीडिया पर घूम रहा था और समाजिक विज्ञान के प्रतम पालिकी परिक्षा रद की गई या आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जब हमने प्रस्ण पत्र का मिलान किया तो समान रूप से एक जैसे थे ऐसे में हमने इस सम्मन में परताल के बाद उच्छा दिकारियों से भी इस सम्मन में सवाल पूछा कि कैसे प्रता आट बजे से ही प्रस्ण पत्र वारल था आप देख सकते हैं हमने मिलान किया और दोनों प्रसंपत्र समानते ऐसे में हमने जब उच्छा दिकाडियों से समन्द में पूछ ताज की और ये संग्यान में दिया कि प्रसंपत्र आठ बजे से ही वारल कैसे सिक्छा सुधार रोजगार की मुहीम एक बार फिर से काम्याब हुई और आपको बता दे कि सिक्छा सुधार रोजगार की मुहीम के बाद ही अव पड़िच्छा रद हुई है आपको बता दे कि से पहले भी कई बार प्रस्न पत्र वारल होने की खबर वाटसेप पर प्रस्न पत्र वारल होने की खबर सामने आ रहे थी और ऐसे में हमने इसकी परताल की खबर सच निकली BACB की कहीं न कहीं कमी थी और इस कमी के बीच फिर से प्रसन पत्र वारल हुआ था और सिक्षा सुधार रोजगार ने इस मुद्धे को गमभीरता से लिया और सभी उच्च अधिकारी और प्रेस मीडिया के बड़े जो भी अधिकारी उनको भी हमने इस मुद्दे से अवगत करा है और आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर चीहत्तर पन्ने का ये प्रसंद पत्र था आठ बच के किस मिनट पर हमें ये मिल चुका था आपको बता दे कि BACB अध्यक्चानंद की सोड ने भी इसकी पुष्टी की है 8 मार्च 2021 को अब परिक्षा दुबारा होगी प्रतम पाली की परिक्षा रद की गई आपके स्क्रीन पर आप सबूत देख सकते हैं सिक्षा सुधार रोजगार की एक और पहल काम्याब हुई मैट्रिक में समाजिक विज्ञान की परिक्षा रद की गई है और अब 8 मार्च 2021 को पुना इस परिक्षा को लिया जाएगा धन्यवाद वीडियो देखने के लिए साथ देने के लिए सिक्षा में सुधारों सभी के पास रोजगारों मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें